Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज हम उधरबन JAGANNATH SINGH COLLEGE की एडमिशन नोटिस के बारे में पूरा डिटेल्स से आने लगे। दोस्तों देखिए, ये उधरबन JAGANNATH SINGH COLLEGE की नोटिस है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। इसमें एडमिशन नोटिस पूरा डिटेल्स दिया हुआ है। तो दोस्तों आ, कुछ ही दिन पहले एचएस का रिजल्ट आउट आउट हुआ है और आप भी अगर एचएस का रिजल्ट आपको भी आ गया और आप पास कर लिया तो अगर सोच रहे हो कि उधरबन JAGANNATH SINGH COLLEGE में एडमिशन लेना है आपको और इसके एडमिशन की डेट के बारे में नहीं पता है तो दोस्तों चलिए आप ही के लिए ये आज की इस वीडियो है। दोस्तों चलिए पहले जान लेते हैं कि ये जो अप्लाई है कब से स्टार्ट होगा, ये एडमिशन कब से स्टार्ट होगा। देखिए दोस्तों ये पे दिया हुआ है चार जुलाई फोर जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी टू से स्टार्ट होने वाला ये अप्लाई। देखिए, this is inform to all the concern that online admission into TTC first semester will be started from fourth July twenty twenty two for submitting online application. तो आपको चार जुलाई से स्टार्ट स्टार्ट होगा, तो आपको भी चार जुलाई के बाद ही अप्लाई करना होगा दोस्तों। दो दिन वेट कीजिए, स्टार्ट हो जाएगा। स्टूडेंट्स शुड विजिट, ये देखिए ये वेबसाइट है, ये यूनिवर्सिटी की वेबसाइट है। इस वेबसाइट में जाके आपको अप्लाई करना होगा। देखिए इस वेबसाइट में क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों ये पेज अभी नहीं आया है, जब डेट आ जाएगा तो ये अपने आप ओपन हो जाएगा दोस्तों। तो अभी ये अपने आप ओपन हो जाएगा। हाँ देखिए, students are required to generate unique ID of DHE by visiting. देखिए दोस्तों ये अप्लाई करने से पहले आपको डीएचई में जाके डायरेक्टरेट ऑफ हायर एजुकेशन ये वेबसाइट में जाके यूनिक आईडी जनरेट करना पड़ेगा आपको। ये यूनिक आईडी जनरेट अगर नहीं होगा आपको, देखिए नीचे लिखा है before submitting application without which application will be rejected. देखिए दोस्तों यहाँ पे बोला गया है कि अगर आपका यूनिक आईडी नहीं रहता है तो आप अगर यूनिक आईडी के बिना ये एडमिट इसमें अप्लाई करते हो तो आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये गलती कभी मत कीजिएगा, पहले आपको अपने डीएचई में जाके अपना यूनिक आईडी बना लीजिए, फिर इसमें अप्लाई कीजिए ताकि आपका एप्लीकेशन जो है वो रिजेक्ट ना हो जाए। देखिए दोस्तों नेक्स्ट में लिखा है the admission process will be conducted as per the following schedules. देखिए दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स दिया हुआ है, नीचे देख लेते हैं कि submission of online application from four seven twenty twenty two यानी कि चार जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी टू से स्टार्ट होगा और बीस जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक ये अप्लाई होगा दोस्तों। इसके बाद और अप्लाई नहीं होगा। तो आपको क्या करना है कि फोर इस डेट जो है इस डेट के अंदर ही आपको कर लेना है, आपको वेट नहीं करना है, ताकि अगर वेट करोगे तो लास्ट में सर्वर डाउन हो जाएगा और आपका अप्लाई भी नहीं होगा दोस्तों। दोस्तों नेक्स्ट सेकंड देखिए, display of selection list on तीस जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी टू। दोस्तों आपका अगर सिलेक्शन लिस्ट, आपका सिलेक्शन लिस्ट तीस जुलाई में निकल जाएगा। तीस जुलाई में आपको अपना सिलेक्शन हुआ कि नहीं ये जान, जान, जान जाओगे आप। देखिए यहाँ पे लिखा है कि date of admission from one eight twenty twenty two to seven eight twenty twenty two. तो एक से सात तारीख तक, यानी कि एक अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी टू से सात अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक ये एडमिशन होगा। अगर आपका नाम सिलेक्शन लिस्ट में आ गया तो आपका एडमिशन इन डेट के अंदर ही लेना पड़ेगा। तो दोस्तों अभी देख लेते हैं कि इसमें जो अप्लाई करने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होता है। देखिए फर्स्ट में लिखा है H S L C marksheet certificate, high school leaving certificate, यानी कि आपको मैट्रिक का मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों लाना होगा, दोनों आपके पास रहना होगा। सेकंड में देखिए H S S L C, यानी कि high high school higher secondary school leaving certificate, higher secondary school leaving certificate यानी कि H S second year marksheet certificate and registration certificate. तो कुछ आपको जो अब अगर अगर आप इसी साल में एच एस पास किया हो तो आपको शायद सर्टिफिकेट नहीं होगा क्योंकि स्कूल में नहीं आया होगा, तो आपने सर्टिफिकेट की जगह मार्कशीट भी दे सकते हो और रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट तो आपके पास होगा ही और रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपको होना चाहिए। थर्ड में देखिए दोस्तों, copy of unique ID of D H E. मैंने पहले ही बताया था कि ये जो इस, इस लिंक में जाके आपको यूनिक आईडी जनरेट करना है, तो आपको भी यहाँ पे दिया हुआ है कि unique ID must unique ID upload करना पड़ेगा, तो आपको यहाँ पे यूनिक आईडी जनरेट करना ही पड़ेगा। तो देखिए नेक्स्ट चार नंबर में gap certificate from the head of the institute where studied last. अगर आपका गैप हो गया कि अगर आप इसी ईयर में पास किया हो, अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो तो आपका गैप नहीं चाहिए। अगर मिडिल में आपका एक वो एक साल दो साल गैप हुआ है तो आपका लास्ट जो इंस्टीट्यूट है, जिस इंस्टीट्यूट से आपने एच एस पास किया उसी इंस्टीट्यूट से आपको एक गैप सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा, फिर आप इसमें अप्लाई कर पाओगे। दोस्तों देखिए पाँच नंबर में क्या है, certificate of S T S C O B C M O B C in case of the students belonging to the said category if any. अगर आप S C S T O B C और एम ओ बी सी से बिलोंग करते हो तो आपको एक कास्ट सर्टिफिकेट देना ज़रूरी है। अगर आप एक कास्ट सर्टिफिकेट नहीं दे पाओगे तो आप जनरल कैटेगरी में चले जाओगे, आपको अप्लाई भी जनरल कैटेगरी में होगा। तो दोस्तों देखिए पी डब्ल्यू डी सर्टिफिकेट, तो आपको कोई फिजिकल कोई डिसेबिलिटी नहीं है तो आपको ये सर्टिफिकेट भी नहीं होगा। और ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट, अगर आपको ई डब्ल्यू एस है तो आप ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट दे सकते हो। कलर फोटोग्राफ, दोस्तों आपको फोटो अपलोड करना पड़ेगा, ये कलर फोटोग्राफ होना चाहिए, एक क्लियर से फोटोग्राफ होना चाहिए। दोस्तों देखिए नेक्स्ट नाइन नंबर पर दिया हुआ है income certificate from local revenue circle officer और circle office for students seeking fee waiver scheme of government of Assam. दोस्तों कुछ साल से गवर्नमेंट ऑफ असम से फ्री वेवर स्कीम यानी कि फ्री एडमिशन दिया जा रहा है, तो इसके लिए इनकम सर्टिफिकेट ज़रूरी है। तो दोस्तों अब इनकम सर्टिफिकेट तो आपका लोकल जो सर्कल ऑफिस है तो सर्कल ऑफिस से इनकम सर्टिफिकेट लाना होगा। तो इनकम सर्टिफिकेट लाने में कुछ दिन लग जाता है। दोस्तों आपके क्या करना है, अभी आपके हाथ में हाथ में समय कम है, टाइम बहुत ही कम है, तो आप जल्दी से जल्दी क्या कीजिए, आपका इनकम सर्टिफिकेट अप्लाई कर लीजिए ताकि डेट ख़त्म होने से पहले आपका इनकम सर्टिफिकेट आ जाए और अगर आप फी और आ जाए और आप अप्लाई कर पाओ क्या, ताकि आपका फी वेवर स्कीम जो है वो आपका भी मिल जाए, फ्री में एडमिशन मिल जाए। दोस्तों देखिए दस नंबर पे है माइग्रेशन सर्टिफिकेट। तो अगर अगर आपका माइग्रेशन है तो आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट देना पड़ेगा और नहीं तो नहीं देना पड़ेगा। दोस्तों देखिए अगर आपको फिर भी कोई कन्फ्यूजन हो तो ये नंबर दिया हुआ है, कॉलेज जो एनी क्वेरी हो तो इनके नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हो और कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकते हो। अगर इससे भी ज़्यादा कोई अगर और भी कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट कमेंट में बता सकते हो, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर दूंगा दोस्तों। दोस्तों अगर ऐसे ही कॉलेज की कुछ नोटिफिकेशन या फिर कुछ अपडेट पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि नेक्स्ट अपडेट आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। और दोस्तों वीडियो को अच्छे लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.